अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है। काफ़ी मैसेजेस ऐसे आते थे और कमेंट्स आते थे कि आप अपने फार्म के ऊपर सफाई के बारे में, सुबह मॉर्निंग में क्या करते हैं, आफ्टरनून में क्या करते हैं और इवनिंग में क्या करते हैं, तो उसके बारे में कुछ पूरे डे दिन का आप डिटेल वाइज बताएं। तो आज मैं एक्चुअली सुबह फार्म पे ही था, नौ साढ़े साढ़े आठ नौ बजे मैं फार्म पे पहुंच गया था। तो मैंने कोशिश किया कि हमारे इधर मॉर्निंग में होता क्या है वो बताने की। तो आप देखेंगे फिल वक्त तो सुबह का टाइम है, अभी तक कोई फीडिंग कुछ भी नहीं हुई है। सफाई स्टार्ट हो गई है हमारे इधर। मैं सफाई से स्टार्ट करता हूँ और जो मॉर्निंग के टाइम का डाइट है और कैसा होता है साफ़ सफाई वो भी बताएंगे, हमारा सिस्टम बताएंगे। तो वीडियो पूरा देखें, एंड तक का देखें, मज़ा आएगी। होता क्या है हमारे इधर सुबह में वो आप देखें। हमने जो केजेस बनाए हैं, मोस्टली केजेस लोग जो बनाते हैं उसमें ओपन केजेस रहते हैं, ऐसे प्लेटफॉर्म नहीं होता है। लेकिन मैंने शुरू से ही हम कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश करते हैं, अपने एक्सपीरियंस को हमारे फार्म पे उतारने की पूरी कोशिश होती है मेरी। आप देखेंगे कि मेरा बंदा जो प्लेटफॉर्म है उसके नीचे से झाड़ू मार रहा है। ये एक अच्छी चीज़ है कि हम लोग ने जो प्लेटफॉर्म बनाए वो सर्दी में भी काम आ जाता है, बारिश में भी काम आता है, क्योंकि सर्दी अब स्टार्ट हो रही है, बकरे बहुत ज़्यादा पेशाब करते हैं इस मौसम में, तो ज़मीन काफ़ी गीली हो जाती है। काफ़ी लोग प्लेटफॉर्म जो पायलट होते हैं वो नीचे बैठा बिछाते हैं। लेकिन आप देखेंगे हमने आधे बाड़े से थोड़ा कम में हमने आधे बाड़े से थोड़ा कम में प्लेटफॉर्म बनाया, और वो भी लगभग ढाई एक फीट की हाइट में, कि जिसमें आदमी हमारा घुस जाए और उसके नीचे सफाई आसानी से हो जाए।
चूना मरवा चूना भी ले आता।
ये सिस्टम काफ़ी हमको फ़ायदेमंद साबित हुआ डेली सफाई करने में। आप देखेंगे एकदम आसानी से हमारा बंदा जो हमारे फार्म पे लेबर है वो सफाई करता है और देखेंगे एकदम क्लीन हो जाता है डेली। ये डेली का रूटीन है, ये साफ़ करने का तरीका होता है। हम लोग हमारे और जो सामने बड़े बाड़े हैं उसमें भी बताएंगे, उसमें भी हम लोग ने ये सिस्टम से बनाए। आप देखेंगे कितनी आसानी से वो नीचे उसका हाथ भी जाता है। अगर कुछ लंबा है तो वहाँ अलग, वहाँ थोड़ी सी हाइट हमारी ज़्यादा है और बकरे आसानी से चढ़ जाते हैं। और अक्सर आप देखेंगे बकरे ज़मीन की बनिस्बत प्लेटफॉर्म पे या लकड़े के ऊपर ज़्यादा आसानी से बैठते हैं। तो हम लोग कुछ ना कुछ कोशिश करते ही रहते हैं कि ऐसा कुछ करने। तो ये हमारे फार्म का आ, केज है अंडू बकरों का। हमने उसमें अंडू बकरे रखे हैं और सफाई के बारे में फिल वक्त सबसे पहले हमारे इधर सुबह में सफाई स्टार्ट होती है। हम लोग सफाई करते हैं और सफाई के साथ साथ जो जैसे अभी ये केज में सफाई हो रही है तो ये केज में से बकरे हम लोग बाहर खोल देते हैं और बकरे बाहर जाके पानी पीते वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि हम लोग ये एक आसान तरीका होता है कि बकरे बाहर निकल जाते हैं और हम लोग केजेस साफ़ कर लेते हैं। तो आप देखेंगे ये तरीके से। मैं अभी आपको दूसरे सेक्शन में लेके चलता हूँ हमारे, इंशाल्लाह वहाँ पे भी मज़ा आएगा। ये बकरे पूरे हम लोग का जो एक नंबर बाड़ा है, जो सबसे बड़ा बाड़ा है खस्सी बकरों का, तो उसमें हमने सारे बकरे बाहर छोड़ दिए थे पानी पीने के लिए सुबह में। और अंदर का जो सेक्शन होता है बाड़ों का वो क्लीन होता है। तो तरीका यही होता है, बकरे बाहर छोड़ देते हैं हम लोग और पूरा सेक्शन क्लीन करते हैं। आप देखेंगे सारे बकरे क्लीन होने के बाद अंदर पहुँचे हैं, ज़मीन एकदम साफ़ हो गई है। जो दाग दिख रहे हैं वो पेशाब के दाग होते हैं, वो जब वीकली आप पानी मारते हैं तो उसको क्लीन करके वो निकाल सकते हैं, उसका कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं होता है। और प्लेटफॉर्म आप देखें, इसमें काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है, यानी जो हम अंडू में रखे उससे डबल से भी ज़्यादा, क्योंकि ये काफ़ी लंबा पंद्रह फीट लंबा हमारा ऐसे लेंथ इसकी पंद्रह फीट है और ऐसे ये तीस फीट चौड़ा हमारा पहला बाड़ा है, वो सबसे बड़ा है। अभी आप देखेंगे ये दूसरा बाड़ा पूरा गंदा है, नीचे पूरे दिन की यानी लगभग दिन में हम एक बार सफाई करते हैं, ये चौबीस घंटे की पूरी गंदगी है।
इस पे रख दे, इस पे इस पे रख, इस पे इस पे ये रख। हम्म आका ले लो।
अभी ये सिस्टम ये है कि हम लोग इसे बाहर छोड़ेंगे बकरों को। आप देखें बाहर छोड़ने के बाद होता यह है कि हम लोग इसको ले जाके पहले सबसे पहले पानी पिलाते, क्योंकि रात भर का प्यासा बकरा होता है पूरी रात का, तो हम लोग की कोशिश ये है कि सबसे पहले उसे पानी पिलाते। आप देखेंगे बकरे का भी एक सिस्टम बन जाता है, डेली जो चीज़ वो करते हैं। तो सबसे पहले बकरे बाहर निकलने के बाद पानी पे जाएंगे। आप ये चीज़ गौर से देखें, हैबिट बहुत ज़रूरी है बकरों को सेट करने के लिए। ये बकरे पूरे पानी के ऊपर जाएंगे। कुछ बकरे यहाँ रुके हैं क्योंकि हरी पत्ती हम थोड़ी सी रात की रह गई थी। अब ये देखें पूरे बकरे माशाल्लाह पानी का जो हमारा वो ड्रम है हाफ कट करके, ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है, हाफ ड्रम को कट करके पानी पिलाने का सिस्टम बनाते हैं, ये काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। अब ये आप देखेंगे ये बाहर आए बकरे, इतना हमको टाइम मिलता है, बकरे थोड़े देर पंद्रह बीस मिनट, पंद्रह मिनट या दस मिनट बाहर रहते हैं जब तक अंदर बाड़ा पूरा क्लीन हो जाता है। अब ये बकरे वापस अंदर की तरफ हो जाते हैं, हम लोग हकाल देते हैं बकरों को। बकरे बराबर अपने ही जो उनका वाड़ा है वो बाड़े के अंदर वो खुद ब खुद वहाँ चले जाएंगे, वो सिस्टम होता है। आप देखेंगे सब अपने बाड़े में पूरी तरह से जब तक का ये पूरी ज़मीन क्लीन हो गई, पायलट क्लीन हो गए। तो ये हमारा मॉर्निंग का पूरा सिस्टम है कि हम लोग लाइन से एक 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 करके सभी बकरों का जितना हमारा लाइन से छः सात वाड़े हैं, हम लोग सब बकरे लाइन से छोड़ते हैं, उनको बाहर लाते हैं। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, ये सारे बकरे मैक्सिमम इसमें फोर सेल है। आ, आपको अगर कोई लेना है तो वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये भी बकरे आप देखेंगे गुजरी के माल में गुजरी और सिरोही मिक्स है। ये भी अभी ये बाड़े में से खुलेंगे, अब इनको भी बाहर निकालेंगे हम लोग। ये जाएंगे पानी पीने, पानी पी के थोड़ा सी बाहर टहलते हैं पाँच मिनट, पाँच से मैक्सिमम दस मिनट, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है।
ये लोग हकाल दे।
और जब भर में हमारे जो लेबर है वो ये सेक्शन को या ये बाड़े को पूरा क्लीन कर देते हैं। तो आप भी कोशिश ऐसे ही करें, अगर आपके पास बड़ा जगह स्पेस है ओपन छोड़ने की, तो बकरे जब अंदर होते हैं तो सफाई करने में थोड़ी मुश्किल होती है। होता यह है कि लेबर साफ़ करते रहता है, बकरे इधर से उधर भागते हैं, फिर उसमें जो जमा की हुई ही गंदगी है वो फैला भी देते हैं। तो हम लोग ने ये तरीका इस्तेमाल काफ़ी टाइम से करते हैं इसी तरीके से कि बकरे को बाहर छोड़ देते और सुबह पहले पानी भी पिला देते हैं, क्योंकि रात भर का बकरा प्यासा होता है। फिर इसके बाद हम लोग जैसा जैसा टाइम मिलेगा, सफाई होने के बाद, पूरा क्लीन होने के बाद हरी पत्ती डालते हैं, भरपूर हरी पत्ती सुबह के टाइम पे खिलाते हैं और उसके ऊपर थोड़ा सी जौ या मक्का मिक्स करके वो छिड़क देते हैं, क्योंकि एक्चुअल फीडिंग जो होती है वो हमारी शाम के टाइम होती है। सुबह के टाइम हम लोग ज़्यादा अनाज नहीं देते, सिर्फ हल्का फुल्का हरी पत्ती है या तुअर भूसा है या फिर उसके ऊपर जो भी है अनाज। अब ये बकरे यहाँ पे थोड़ी देर सेट होंगे, थोड़ा से टहलेंगे, जब तक का हमारा अंदर की तरफ का जो सेक्शन है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा क्लीन हो जाएगा। ये अभी देखें आप कैसे क्लीन करने का, मैं एक्चुअली आपको बता देता हूँ। क्लीन हम लोग वैसे नॉर्मली सभी को मालूम है, ये थोड़ा सा डंडा बड़ा कर देता है बंदा हमारा, उसी का आइडिया है एक्चुअली। मैं तो उसको जो जैसे नए लेबर आते हैं वो अपने हिसाब से, अपनी आसानी के हिसाब से काम करते हैं। तो ये एक्चुअली गैप जो होता है इसके साफ़ कर देना चाहिए डेली, तो आपकी जो प्लेटफॉर्म है वो काफ़ी साफ़ रहेगा। ये देवदार की लकड़ी का बना हुआ है तो ये जल्दी सड़ता भी नहीं है। अभी तो इसमें काफ़ी चीज़ें आ गई है, प्लास्टिक के आ गए हैं, कैसे काफ़ी लोग अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें ले आए, लेकिन ये हमारी रेंज में भी आ जाता है और काफ़ी टाइम चलता है, सफाई वफाई करने में भी इतनी कोई दिक्कत नहीं होती है। अभी आप देखेंगे ये नीचे की तरफ पूरा झाड़ू मार के आप देखें, ये तरीका होता है। मैं इसे कई टाइम बोला हूँ कि थोड़ा सा अंदर जाके डायरेक्ट भी मार सकता है। एक्चुअली इसकी हमारे बंदे के इसके एक हाथ में थोड़ा सा इशू है, इसके लिए इसको थोड़ी सी तकलीफ़ होती है, नहीं तो आसानी से ये पूरा क्लीन हो जाएगा। इस तरीके से पूरा नीचे का हिस्सा डेली क्लीन। ये डेली क्लीन करने से फ़ायदा भी ये है कि हमारे को जो होने वाली बीमारियां हैं या फिर पिस्सू है और भी कई बारीक परजीवी होते हैं, जर्म्स होते हैं, वो सब निकल जाते हैं पूरी तरह से। तो डेली सफाई करना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी लोग दो दिन तीन दिन या जो लकड़े बिछा के रखते हैं, हम लोग पायलट अक्सर बिछा के रखते हैं, वो डेली साफ़ नहीं होते। काफ़ी लोग करते हैं उसे खड़ा करके, लेकिन इतनी आसानी से उसमें साफ़ करना मुश्किल होता है। अगर ये ज़मीन टच होता तो सफाई करने में दिक्कत होती, आदमी को उठाना पड़ता, रखना पड़ता, ये बहुत दिक्कत का मामला होता है। ऐसा प्लेटफॉर्म अगर आप चाइनल का बनाए, उसके ऊपर लकड़े के ये पायलट जैसा फिट कर दे फल्ली बना के, और आसानी से नीचे से आपका लेबर डेली साफ़ कर दे, तो काफ़ी आसानी होगी आपको। आप देखें एकदम आसानी से पूरा क्लीन हो जाता है। इसे ये डब्बे में या कोई भी चीज़ में भर के ये ले जाके जहाँ फेंकने की जगह है कचरे का, वहाँ पे हम लोग फेंकवा देते हैं। तो ये डेली पूरा फार्म हमारा इसी तरह से मॉर्निंग में क्लीन होता है। क्योंकि काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि आप लोग का सिस्टम क्या है, आप लोग सफाई कैसे करवाते हैं, इतना बड़ा फार्म है और माशाल्लाह और भी लोगों के बहुत बड़े बड़े फार्म हैं, उनके यहाँ लेबर ज़्यादा है, हर चीज़ अपना अपना तरीका होता है, लेकिन ये हमारा तरीका है और हम लोग कोशिश ये करते हैं कि हमारे लेबर को आसानी हो, जल्द से जल्द वो काम फिनिश करे और दूसरे काम में फिर बकरों के ऊपर ध्यान देने। हम लोग इंशाल्लाह नहलाने का भी सिस्टम बनाएंगे। हम लोग अभी थोड़ा सी नहलाते भी हैं हम लोग हफ्ते में, जैसे जैसे डेली जो बकरों का टाइम आता है, तो इंशाल्लाह कल कुछ उम्मीद है कि हम लोग, मैं नहलाने की अगर मॉर्निंग में गया फार्म पे तो नहलाने की भी वीडियो मैं आपको बना के बताऊंगा कि हम लोग कैसे नहलाते हैं। अभी आप देखेंगे हम लोग का अंडू का सेक्शन पूरा क्लीन हो गया, लेकिन ये थोड़ी थोड़ी लेंडियाँ हैं ना आ ही जाती है, क्योंकि बकरे रुकते नहीं हैं। जैसे ही सफाई करेंगे फ़ौरन एक से दो बार उन लोग वापस से लेंडी कर देते हैं, वो उतना ओके होता है, इतना कोई उसके ऊपर टेंशन लेना नहीं है। क्योंकि ये कुछ पंद्रह बीस मिनट या आधा घंटे के बाद मैं जब चाय वाय पी लिया, नाश्ता कर लिया, उसके बाद मैंने वीडियो बनाया तो हल्का हल्का आपको गंदा दिखेगा, यानी लेंडिया दिखेगी, लेकिन ये पूरी तरह से फार्म साफ़ हो गया। और हम लोग हफ्ते में दो बार पूरे फार्म पे चूना जो आता है वो भी छिड़क देते हैं, उससे भी बहुत अच्छा है चूना। उसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं, जो जर्म्स होते हैं, उसको भी वो पूरी तरह से ख़त्म कर देता है। अभी आप देखेंगे हमारा प्लेटफॉर्म नीचे ज़मीन, बकरे मैक्सिमम सारे प्लेटफॉर्म पर ही बैठते हैं। आप खुद देखें, कोई ये बकरा आप देखें ऊपर है, लेकिन तरीका आप देखें, यानी ये तरीका होता है, पूरे बकरे जो मैक्सिमम होते हैं ना, मैक्सिमम मैं बकरे बोल रहा हूँ, वो ऊपर जाके ही बैठते हैं। कुछ बकरे जो डरते हैं दूसरे बकरों से कि वो बकरा हमें मार देगा या उसे मार देगा, तो वो नीचे आते हैं। बाकी नहीं तो आप खुद ही देखेंगे बकरों का सही तरीका बैठने का, वो लकड़े के प्लेटफॉर्म ही होते हैं। इसीलिए मैंने मेरे फार्म पे पूरी तरह से हर बाड़ों में पूरी कोशिश की है। इस बाड़े में भी आप देखें पांच बकरे हैं माशाल्लाह, पांचों ऊपर है। इस बाड़े में भी आप देखें सिर्फ एक बकरा नीचे है माशाल्लाह, सारे बकरे ऊपर है।
लकड़े इधर डाल देना जाकिर।
इस तरीके से अगर आप अपने प्लेटफॉर्म अपने बाड़ों में बनाएंगे तो आप अच्छा, ये सबसे सही तरीका इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि जब ठंडी आती है तो ठंड के मौसम में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ बकरों को ज़मीन पे बैठने से होती है। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हमारे जानवर को हम कितनी आसानी दे सकें और कितनी सहूलत दे सकें। बकरे हेल्दी होते हैं तो बकरे अच्छे रेट में बिकते हैं, बकरे अच्छे रेट में बिकते हैं तो हमें मुनाफा ज़्यादा आता है। तो हमारी कोशिश यही होती है कि बकरों को हेल्दी रखें हमारे फार्मों पे। तो ये सुबह मॉर्निंग का हमारा एक टाइम था। इंशाल्लाह हम लोग आफ्टरनून में भी और शाम के टाइम की भी फीडिंग के बारे में मैं इंशाल्लाह इसके बाद ये पार्ट टू में इसके दूसरा पार्ट बनाएंगे इंशाल्लाह, उसमें तो शाम की फीडिंग भी आपको बताएंगे कि शाम के टाइम पे हमारी क्या फीडिंग होती है और क्या तरीके से होता है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। आपके कमेंट्स के मैं काफ़ी इंतज़ार करता हूँ, तो अच्छे कमेंट्स डालें, हमें खुशी होती है आपके कमेंट्स पढ़ने से और जवाब देने से। तो बहरहाल वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर एक नई वीडियो के साथ बहुत जल्द आपके सामने हाजिर होंगे। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।